हलो फ्रेंट्स वेल्कम तो माई यूटूब चैनल इस वीडियो में हम एलाइन प्लाजो की कटिंग और स्टीचिंग सीखेंगे तो इसके लिए मैंने दो मीटर फैब्रिक ले लिया है तो सबसे पहले हम इसे चौडाई में डबल फोल्ड कर लिये हैं और अब इसको लंबाई हम 37 इंच रेडी रखेंगे तो यह दो मीटर फैब्रिक में हो जाता है यहां पर हम दो इंच का निसान लगाएंगे इलास्टिक के लिए और इसके बाद स्टाइन को सीधा कर लेंगे जिस साइड हमने इसे बंद रखा है उस साइड यहां पर हम 3 इंच का निसान बॉटम से लेके टॉप तक लगा लेंगे इसके बाद हम यहां पर लंबाई का निसान लगाएंगे लंबाई आपका 37 इंच रेडी रहेगा तो यहां पर हम एक इंच मोरने के लिए निसान लगाएंगे तो इस लाइन को आप मिस तरीके से मिला करके सीधा कर लेजिए और यहां पर ज 10-inch का मार्क लगा लेंगे 2-inch extra इसमें लूजिंग का जोड लेंगे इसी तरीके से आसन एरिया भी हम हिप साइज के कॉर्डिंग लगाएंगे हिप साइज का 1-4 हम 10-inch आसन के लिए मार्क करेंगे और उसमें यहां पर 10-inch की लूजिंग रखेंगे तो इस तरीके से 3-inch बढ़ा के मार्क कर लेना है इस लाइन को सीधा कर लेना है क्रोच एरिया के लिए हम यहां पर 2-inch की लूजिंग दे रहे हैं बड़ी साइज के लिए आप 2-inch की लूजिंग दे सकते हैं और यहां पर हम एक इंच का गुलाई दे करके इस तरीके से निसान बना लेंगे और अब हमें इस पॉइंट को नीचे से मिला देना है इस तरीके से सीधा मिला दीजिए इसी तरीके से हम क्लोज साइड भी मार्किंग कर लेंगे यहां पर जो तीन इंच का मैंने निशान लगाया था उसको यहां पर नीचे से मिला लेना है तो यह एक तरह से तीर्षी लाइन यहां पर खिच जाएगी तो इस तरीके से बना लेना है और यहां पर एक इंच की गुलाई दे देनी है मार्जिन में भी आपको एक इंच की गुलाई दे देनी है इस तरीके से और फिर इसको कट कर लेना है इसी निसान पर अब हम दो दो पल्लो को अलग कर लेंगे तो दो पल्ले एक साथ में दो पल्ले एक साथ में सबसे पहले हम आशन के लिए शिलाई लगाएंगे तो इस तरीके से आप Margin निसान लगा करके आसन की सिलाई कर लीजिए तो अभी मैंने आसन की जोइनिंग कर ली है दोनों ही साइड का अभी इस तरीके से आपको Inner वाले पार्ट की सिलाई कर लीनी है तो आगे और पीछे के पलों को एक के उपर एक रखके अच्छे से इसको मिला करके सिलाई लगा लेना है इसे मैंने सिलाई लगा लिया है अब हम किनारों को जोईन कर लेंगे दोनों ही साइड के किनारों को जोईन करना है तो इसे बराबर किनारों को मिला कर जोइन कर लिए यहां पर मैंने किनारे जोइन कर लिए है और उपर जो है इलास्टिक के लिए फोल्ड कर लिया है वहां पर दो इंच का जगे छोड़ रखा है इलास्टिक इंसर्ट करने के लिए तो eelastsLESTIK आ आप इस तरीके से लगाए कि यहां पे कमर की साइट जो है 14 इंच है तो ELASTIK जो है 30 इंच का लगाया है यानि 4 इंच का कम करके ELASTIK यूज करना है आपको और यहां पर आपको एक सिलाई और लगा लेनी है तो इस वाली सिलाई को लगाने से एलास्टिक जो है किसकती नहीं है और अब हम नीचे मुहरी की सिलाई लगा लेंगे मुहरी सिलते समय आपको यहां पर ध्यान देना है कि दोनों साइड के जो जॉइंट है उन्हें इस तरीके से फैला कर फोर्ड करना है इससे फिनिसिंग बहुत अच्छी आती है तो इस तरीके से बहुत ही आसानी से एलाइन फ्लाजो बनकर तयार हो जाता है थैंक यू फूर वाचिंग दिस वीडियो